नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। तेज के तमाम दर्शकों को शारदीय navratri की हार्दिक शुभकामनाएं। बहुत सारे घरों में, ज़्यादातर घरों में navratri के दौरान दुर्गा सप्तशती का पाठ होता है और लोग दुर्गा सप्तशती का पाठ करने से अपनी बहुत सारी मनोकामनाओं को पूरा कर लेते हैं। आज बात करेंगे कि दुर्गा सप्तशती आखिर है क्या, इसके पाठ के नियम क्या हैं और किस तरह की सावधानियां इसके पाठ करने में बरतनी चाहिए। चाल चक्र में आज क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे दुर्गा सप्तशती की महिमा के बारे में। सबसे पहले ये जानते हैं कि दुर्गा सप्तशती है क्या और दुर्गा सप्तशती की खास बातें क्या हैं, इंपॉर्टेंट बातें क्या हैं। ऐसा माना जाता है कि वेदों की भांति दुर्गा सप्तशती भी अनादि है। जैसे वेदों के बारे में मानते हैं कि वेद कहां से आए, किसने लिखा, इसकी कोई जानकारी नहीं है। ऐसा मानते हैं कि स्वयं ईश्वर के मुख से प्रकट हुआ है, ऐसा दुर्गा सप्तशती के बारे में भी मानते हैं। मार्कंडेय पुराण के माध्यम से दुर्गा सप्तशती जन सामान्य तक पहुंची है। आम आदमी ने इसे जाना है मार्कंडेय पुराण के माध्यम से। देवी की उपासना के लिए दुर्गा सप्तशती को सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि अगर आप देवी की उपासना में दुर्गा सप्तशती का पाठ करते हैं तो उसके परिणाम बड़े शुभ होते हैं। दुर्गा सप्तशती में देवी की उपासना के सात सौ श्लोक दिए गए हैं, इसीलिए इसे सप्तशती कहते हैं। सात सौ। ये सात सौ श्लोक तीन भागों में बांटे गए हैं, प्रथम चरित्र, मध्यम चरित्र और उत्तम चरित्र। प्रथम चरित्र में केवल पहला अध्याय आता है, मध्यम चरित्र में दूसरा, तीसरा और चौथा अध्याय आता है और बाकी के सारे अध्याय उत्तम चरित्र में रखे गए हैं। ये जो सात सौ श्लोक हैं, इसमें मारण, मोहन, उच्चाटन, स्तंभन, वशीकरण और विद्वेषण के श्लोक दिए गए हैं। यानी तंत्र की जितनी विधियां हैं, मारन, मोहन, उच्चाटन, स्तंभन, वशीकरण और विद्वेषण, ये तंत्र की शक्तियां हैं। इन तंत्र की तमाम शक्तियां दुर्गा सप्तशती में दी गई हैं।
दुर्गा सप्तशती एक ऐसी पुस्तक है, एक ऐसी स्तुति है, कुछ ऐसे श्लोकों का कॉम्बिनेशन है जो अपने आप में बेहद ताकतवर हैं। इनका प्रयोग अगर आप जान जाएं तो इससे आप मारन, मोहन, उच्चाटन, स्तंभन, विद्वेषण सब कर सकते हैं। यानी इसके श्लोकों का इस्तेमाल करके आप किसी भी तरह से दूसरे को नुकसान भी पहुंचा सकते हैं और अपनी मनोकामना भी पूरी कर सकते हैं, लेकिन दूसरे को नुकसान न पहुंचा पाएं, इसीलिए गलत हाथों में न पड़ जाए, इसीलिए दुर्गा सप्तशती का एक रहस्य बना दिया गया। और उस रहस्य को जाने बिना आप दुर्गा सप्तशती का लाभ नहीं पा सकते। सवाल यही है कि आखिर वो कौन सी बात है, वो कौन सा रहस्य है जो छुपा हुआ है दुर्गा सप्तशती के अंदर, उसको भी जानते हैं। दुर्गा सप्तशती में शक्ति प्राप्ति और प्रयोग का अद्भुत विज्ञान छिपा हुआ है। शक्ति की प्राप्ति का और प्रयोग का अद्भुत विज्ञान छुपा हुआ है, इसीलिए इसको मंत्रों से कीलित कर दिया गया है, मंत्रों से बांध दिया गया है। बिना इसको उत्कीलित किए हुए अगर आप दुर्गा सप्तशती का पाठ करें, बिना मंत्रों से खोले हुए अगर आप दुर्गा सप्तशती का पाठ करें तो इसका कोई भी प्रभाव नहीं होगा। कितने भी नियम और सावधानी के साथ इसका पाठ किया जाए, बिना उत्कीलन के दुर्गा सप्तशती का प्रभाव शून्य होता है। इसको मंत्रों के द्वारा बांध दिया गया है, जिसको खोलने को उत्कीलित करना कहा जाता है। यानी ये कीलित स्तुति है। जब इसको उत्कीलित करेंगे, मंत्रों की सहायता से खोलेंगे, तभी दुर्गा सप्तशती का पूरा फायदा, पूरा लाभ आपको हो पाएगा। अब सवाल यह है कि दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहते हैं, इसके मंत्रों का सही इस्तेमाल करना चाहते हैं, इसके मंत्रों को खोलेंगे कैसे, उत्कीलित कैसे करेंगे, ये विशेष विधि मैं आपको बताता हूं जिस माध्यम से आप दुर्गा सप्तशती को उत्कीलित करके, खोल करके इसका पाठ कर सकते हैं। दुर्गा सप्तशती के उत्कीलन के कई तरीके बताए गए हैं। रुद्रयामल तंत्र में, मारीच कल्प में, देवी भागवत में इसके बड़े सारे तरीके बताए गए हैं। सप्तशती के पाठ करने के पहले आप एक उत्कीलन मंत्र मैं आपको बताता हूं जो मारीच कल्प से लिया गया है। इस उत्कीलन के मंत्र का 108 बार आपको जप करना चाहिए।
वैसे तो जैसा मैंने बताया कि बड़े सारे तरीके हैं, लेकिन आपको एक सरल तरीका बताता हूं। मारीच कल्प में यह सरल तरीका दिया गया है। दुर्गा सप्तशती का पाठ करने के पहले आप एक खास मंत्र 108 बार जप लीजिए। मंत्र देखिए स्क्रीन पर, तो मंत्र होगा ओम श्रीं श्रीं क्लीं हूम ओम ऐं क्षोभय मोहय उत्कीलय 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 ठंग ठंग। फिर से नोट करें मंत्र, एक एक अक्षर पे जोड़ दें। ओम श्रीं श्रीं क्लीं हूम ऐं ओम ऐं क्षोभय मोहय उत्कीलय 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 ठंग ठंग। इस मंत्र का जप आप दुर्गा सप्तशती का पाठ करने के पहले 108 बार करेंगे, लाल चंदन की माला से या रुद्राक्ष की माला से। लाल चंदन की माला या रुद्राक्ष की माला से आप पहले इस उत्कीलन मंत्र का जप करेंगे, इसके बाद दुर्गा सप्तशती का पाठ करेंगे, अभ्यास करेंगे। अब यह प्रश्न पैदा होता है कि सप्तशती का पाठ कैसे करेंगे। इसके मंत्रों को तो खोल लिया, उत्कीलित कर लिया, अब इसका पाठ कैसे करेंगे? सप्तशती का पाठ किसी भी समय में कर सकते हैं। वैसे navratri में सप्तशती का पाठ करना ज्यादा बेहतर होगा, लेकिन सप्तशती का पाठ आप किसी भी समय में कर सकते हैं। navratri के 9 दिनों में इसका पाठ करना सर्वोत्तम होता है। कैसे करेंगे? देवी के सामने घी का एक दीपक जलाएं, उन्हें लाल पुष्प अर्पित करें। इसके बाद नियम पूर्वक सप्तशती का पाठ करें। जितने दिन भी सप्तशती का पाठ किया जाएगा उतने दिन सात्विकता बनाए रखी जाएगी। जो कोई भी navratri में सप्तशती का पाठ करेगा वो प्याज, लहसुन, मांस, मदिरा आदि का प्रयोग नहीं करेगा। तो जितने दिन सप्तशती का पाठ किया जाए उतने दिन सात्विकता बनाए रखना हर लिहाज से जरूरी है, तभी जाकर के आपको सप्तशती के पाठ का फायदा मिल पाएगा। अब सप्तशती के पाठ का नियम क्या है? एक एक करके पूरा पढ़ा जाए या कोई और अध्याय पहले पढ़ा जाए, बाद में कौन सा पढ़ा जाए, क्या इसका सिस्टम है? सप्तशती पढ़ने का सिस्टम क्या है, तरीका क्या है? सप्तशती का पाठ अगर एक बार में आप पूरा पूरा करते हैं, एक बार में पूरे पूरे 700 श्लोक पढ़ते हैं तो वो सर्वोत्तम होगा। नहीं तो एक दिन में केवल मध्यम चरित्र का पाठ करें, दूसरे दिन प्रथम और उत्तम चरित्र का पाठ करना चाहिए। अगर रोज पाठ करते हैं तो पहले दिन एक पाठ, फिर दो अध्याय, फिर एक अध्याय, फिर चार अध्याय, फिर दो अध्याय, फिर एक अध्याय और फिर दो अध्याय का पाठ सात दिन में करके सप्तशती को समाप्त करना चाहिए। जैसा आपको पहले भी बताया कि सप्तशती की शुरुआत करने के पहले, सप्तशती का पाठ करने के पहले उत्कीलन मंत्र का अवश्य जप करना चाहिए। अगर आप उत्कीलन मंत्र का जप नहीं करेंगे तो सप्तशती का पूरा फायदा आपको नहीं मिलेगा। चाहें तो उत्कीलन मंत्र के बाद कवच, अर्गला और कीलक का पाठ भी कर सकते हैं और इसके बाद सप्तशती का पाठ भी किया जा सकता है। सप्तशती का पूरा फायदा लेने के लिए अगर आप चाहें तो लाल वस्त्र धारण करके इसका पाठ करें। लाल वस्त्र धारण करके, लाल आसन पर बैठ करके अगर आप सप्तशती का पाठ करें तो आपको बहुत सुंदर परिणाम मिलेंगे। सप्तशती का पाठ बेसिकली शक्ति का पाठ है, शक्ति की पूजा है, इसलिए लाल रंग का इस्तेमाल करने से इसमें निश्चित रूप से लाभ होता है। अब बहुत सारे हमारे भाई ऐसे होंगे, बहुत सारी माताएं बहनें ऐसी होंगी जो सप्तशती का पाठ नहीं कर सकते या सप्तशती का पाठ जिनसे नहीं हो सकता, तो ऐसे लोग देवी की कृपा प्राप्त करने के लिए क्या करेंगे? देखिए, केवल सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का अगर पाठ किया जाए navratri में, सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ करने से देवी के संपूर्ण पाठ का फल मिल जाता है। अगर आप सप्तशती नहीं पढ़ पा रहे हैं तो केवल सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का नियमित रूप से navratri में पाठ करें। अगर वो भी संभव न हो तो देवी के बत्तीस नाम बताए जाते हैं, देवी की बत्तीस नामावली का पाठ करना चाहिए। अगर आप सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का पाठ नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसा भी ना हो सके तो सप्तशती के किसी सिद्ध श्लोक का पाठ रोज एक सौ आठ बार करना चाहिए। जैसे सप्तशती का सिद्ध श्लोक है, ज्ञानी नामापि चेतांसी देवी भगवती हिसा बलादा कृष्य मोहाय महामाया प्रयच्छति। हालांकि ये वशीकरण का श्लोक है, लेकिन इसी तरह से दुर्गा सप्तशती का कोई एक श्लोक चुन लें और श्लोक चुन करके अगर नियमित रूप से आप navratri में पाठ करें तो आपको लाभ होगा। नहीं तो देवी के बत्तीस नाम लीजिए, नहीं तो सिद्ध कुंजिका स्तोत्र पढ़िए। और अगर दुर्गा सप्तशती का पाठ आप navratri में कर सकते हैं तो उससे बढ़िया, उससे अच्छा तरीका कोई नहीं होगा।